नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे 1 से 10 हिंदी में गिनती। बच्चों, आपको नंबर नेम्स जो हिंदी में हैं उनको कैसे लिखते हैं, कहाँ मात्रा लगती है, किस तरह से प्रोनाउंसिएशन है, उसका विस्तार में वर्णन यानी डिटेल में समझाया गया है 10 अलग वीडियो में, जिसमें 1 से 10, 11 से 20, 21 से 30, इस तरह मैंने वीडियोस बांटे हुए हैं, उसमें से आप पढ़ सकते हैं। और ये वीडियो है सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए। जी हाँ, सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं 1 से 10 हिंदी में गिनती। 1 1, 2 2, 3 3, 4 4, 5 5, 6 6, 7 7, 8 8, 9 9, 10 10। ये हो गया 10 तक। 11 11, 12 12, 13 13, 14 14, 15 15, 16 16, 17 17, 18 18, 19 19, न आधा है उसका स्वर भी आधा है, उसका साउंड भी आधा आएगा। 19 19, 20 20, 21 21, 22 22, 23 23, 24 24, 25, फिर से च आधा आया है तो उसका स्वर भी आधा ही आएगा। 25 25, 26 26, 27 27, 28 28, 29 29, 30 30, 31 31, 32 32, 33 33, 34 34, 35 35, 36 36, 37 37, 38 38, 39 39, 40 40, 41 41, 42 42, 43 43, 44 44, 45 45, 46 46, 47, 47, 48, 48, 49, 49, 50, 50। अब बच्चों आप वीडियो पॉज करके भी ब्रेक ले सकते हैं, क्योंकि इतनी सारी पढ़ाई छोटे छोटे बच्चों के लिए थोड़ा सा तो मुश्किल हो ही जाता है। तो आइए आगे पढ़ते हैं। 51, 51, 52, 52, 53, 53, 54, 54, 55, 55, 56, 56, 57, 57, 57, 57, 58, 58, 58, 59, 59, 60, 60। तो बच्चों अब करेंगे नेक्स्ट 10 नंबर नेम्स। अगले 10 नंबर नेम्स पढ़ेंगे। 61, 61, 62, 62, 63, 63, 64, 64, 65, 65, 66, 66, 67, 67, 68, 68, 69, 69, इसको ध्यान से पढ़िए, 69, 69, 70, 70, 70, 70। तो बच्चों अब पढ़ते हैं आगे। 71, 71, 71, 71, 72, 72, 72, 72, 73, 73, 73, 73, 74, 74, 74, 74, 75, 75, 75, 76, 76, 76, 76, 77, 77, 77, 78, 78, 78, 79, 79, 79, 79, 80, 80। बच्चों, जो बड़े शब्द हैं उनको मैं दोबारा पढ़ रही हूँ ताकि अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। बड़े शब्द बच्चों के लिए थोड़े से कठिन होते हैं। 81, 81, 81, 81, 82, 82, एक्सक्यूज मी, 82, 82, 83, 83, 83, 83, 84, 84, 84, 84, 85, 85, 85, 85, 86, 86, 86, 86, 87, 87, 87, 87, 88, 88, 88, 88, 89, 89 और 90, 90, 91, 91, 91, 91, 92, 92, 92, 92, 93, 93, 93, 93, 94, 94, 94, 94, 95, 95, 95, 95, 96, 96, 96, 96, 97, 97, 97, 97, 98, 98, 98, 98, 99, 99, 99, 100, 100, 100, 100। तो बच्चों, आपकी प्रैक्टिस पूरी हुई। इसे पढ़ते रहिए और बहुत ही जल्दी आप हिंदी में गिनती करना सीख जाएंगे। पता है, मुझे हिंदी की गिनती से बड़ा डर लगता था, क्योंकि जब भी मैं किसी सब्जी वाले से सब्जी खरीदती थी और वह हिंदी में मुझे नंबर बताता था कि मैम 93 रुपये हो गए, बाकी के 7 रुपये आप मुझे दे दीजिए, बाकी के 7 रुपये मैं आपको दे दूंगा, तो मैं बड़ा कंफ्यूज होती थी। तो मैंने कहा मेरे बच्चे भी कंफ्यूज होते होंगे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना नंबर नेम्स हिंदी में पढ़े जाएं और ये परेशानी सबकी सॉल्व की जाए, सबकी सुलझाई जाए। तो चलिए देखते हैं कितनी सुलझती है ये परेशानी। तब तक के लिए धन्यवाद। हिंदी पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। धन्यवाद।